सब्सक्राइब लोग पूर्ट कोई सरकार का जोजना मिल रहा ज़रूर मिला आप लो पर को एक बार मिला था हम लोगों को सब्सक्राइब नहीं दोल्ग को आप लक्री ला रहे हैं आप लग्या देवी तो जना कुछ सरकार अभी अबुआ आवास जो सेमंत सरें सरकार दे रहा है वह घर में आप लोगों को मिला थो नहीं मिला है और यह ख़र टका मैया सम्हान योद्ना पैसा वह भी नहीं पीछा आरंभरे थे कि में हां अब भरक भेज़ दिया लेकिन पैसा नहीं अचा मैया योजना मिला नहीं है अबुआ आवास मिला नहीं है और भी जो जो जना है सरकार का सरकारी काम उन सब हिलता है कि शाप लोगों तो कुछ भी नहीं नहीं अच्छा क्या नाम है दादी सावित्पी देवी बढ़िया अब भी आवास दे रहे हो मिला वी जना नहीं मिला है अचा मैया चाची लोगों को जो है एक अख हजार रूपया हेमन सोरेन भेज रहे हैं अटा में एक महिना में वह मिला है अभी हम लोग गिरीडी जिलाक के पीर टार परखंड में हाई और आज यहां से हम लोग जानने क प्रयास करेंगे कि मुख्य मंत्री हेमन सोरेन का योजना क्या-क्या चाची मया वहिंदी लोग को मिला है उससे हम लोग बातचित करेंगे इधर देखिए गाओं में हम लोग हैं चाची लोग लकडी चुनकर के जोह सो जंगल से आ रही हैं बातचित करेंगे और समझने का प् करेंगे लोग यहां पर हैं चाची लोग है दादी लोग है और बातचित करते हैं इन्हीं लोग से पहले क्या नाम है कि आप लोग के लिए तो लोग या आएगा ताब नहीं हम जानेगा हां आगिया निरावास एक हज़र टाका एक भाजार तुर्ते पेशा कहां मिल वह ए हम गर्य फाट लीए 10 महीना हो गया देखे सरकार आप लोग बोलग है कि हम लोग जो है अभी तक अब सोचिए जरा कहा है आपका योजना हमको लगता है सिर्फ कागजों में आपका योजना चल रहा है मुख्यमंत्री हिमन सोरें जी जरा देखिए हम लोग जूट हम लोग आपसे पूछ रहें कि कुछ बोले नहीं है अभी तक आप लोगों से अभी तो आपसे साभीत्री देवी आपको एक हजा टका मिलता है हां हम रहा तो मत पहले से मिल्रा पेंसं मिल्टा लिए तो कि दो आखो नहीं हो। रूपया हेमन्त चचा आप लोगों को भेजे थे जो सरकार है नहीं नहीं हुआ खुलवाइथे खारम भरे थे यहां पर भी हम लोग बात करेंगा भाई लोग है उनसे भी बात्चित करें भाई ठुनों क्या नाम है भाई फोटू कोल सरकार का जोजना मिल रहा है धरूर मिला आप लोगों एक बार मिला था हम लोगों अच्छा मैया चाची बहीं लोगों को अच्छा बोट आप लोग देते हैं नेका मंत्री को देते हैं अच्छा नाम है देवी जोजना कुछ सरकार का मिला आप लोगों को अच्छा अभी अभू आवास जो सहिमंत सुरें सरकार दे रहा है वह घर में आप लोगों को मिला की नहीं मिला है और एक हजार टका मैया सम्मान योजना पैसा वह भी नहीं मिला है आरम भरे थे कि में हारम भर के भेज दिया लेकिन पैसा नहीं मिला सरकार से कुछ कहिएग अब लोग लिख के लेकर गया है कि नहीं हाँ अभी तक पैसा नहीं गुशा आप लोग देखिए हम लोग ग्राउंड जीरो से सच्चाई दिखाने का प्रयास कर रहे हैं हेमन सोरें जी हम लोग अभी जिस जगह पे मौजूद है वह भलूआ पहाड़ी है और यह पीर चार परखंड के अंतरगत आता है इस साइड भलूआ पहाड़ी गाओं है इधर फते फूर है और बीच जंगल में हम लोग मौजूद है जंगल है इधर गाओं में हमको नहीं लगता है कि कोई मीडिया वाला यहां पे पहुचता होगा उस जगह पे हम लोग बैठे हैं और यहा लोगों को वाकई में धरातल पे लोगों को कुछ मिलता है इस चीज को लेकर करके हम लोग बराबर बात करते हैं बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हम लोग को अबुआ वास भेज रहे हैं लेकिन मिला नहीं किसकी गलती है गाओं के लोग है और गाओं के लोग बड़े सीधे साधे लोग होते हैं जो मिलता है वो बोलेंगे गाईगे रहेज उन्हेसize कर रहें हम लोग जंग अगे जाएंगे दूसरी तरफ भल्वा पहाडी है और यह जगह पे हम लोग मौजूद हैं हम लगातार ग्राउंट जीरों से दिखाने का प्रयास करते हैं अब चाची लोग पूछते हैं भोट भी आ गया है नेता लोग यहां पहुंचेंगे आपका घर भोट दिजेगा की और भी चुनाव भी आ रराया जडादी आदेगा अच्छा आपलोग पूछ लने के लिए जब नेता पहुंचता है यहां पे उसके बाद फिर देखने सुनने के लिए आता है कभी ने पांच जाल में बोट लेने के बाद नाए अच्छा फिर वोट आ रहाए दू आप बोलिये गाओं में हम लोग मौझूद हैं लगातार हम लोग यह चीज दिखाने का प्रयास करते हैं कि वाकई में गरीबों को क्या कुछ मिला है और लगातार इस चीज को हम लोग अवगत कराते हैं दुर्भाग यह देखिए जारखन सरकार का बड़े-बड़े योजना हैं आप लोग ला रहे हैं हजारों करोड रुपया खर्च कर रहे हैं लेकिन वाकई में लोगों को मिल रहा है कि नहीं वो चीज हम लोग दिखाने का प्रयास कर रहे हैं और गाओं से हैं गाओं में समीप में हैं और नेता मंत्री लोग तमाम लोग आएंगे वोट मंगनी के लिए ऐसे में क्या कुछ होता है 2024 में देखना बनता है बाकी तब तक के लिए शुक्रिया बहुत धन्यवाद जोहार जहिंद